चैप्टर थ्री देख रहे हैं, मेटल्स और Non Metals. Metals और Non Metals के जो Important Questions है और Board में जो आए क्वेश्चंस हैं उनको देख रहे हैं। ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है जो 2015 में आए। Write one example of each of, आपको एग्जाम्पल बताना है। मेटल जो बहुत सॉफ्ट है उसको आप नाइफ से, चाकू से काट सकते हैं, और एक नॉन मेटल ऐसा है जो बहुत, जो बहुत हार्ड है और बल्कि सबसे ज़्यादा हार्ड जो नोन सब्सटेंस है वो ये है। उसके बाद एक मेटल और नॉन मेटल जो लिक्विड की तरह रूम टेम्परेचर पे एग्जिस्ट करता है। तो पहला है सोडियम। सोडियम जो है उसको आप छुरी से भी काट सकते हैं, और ऐसा नॉन मेटल जो हार्डेस्ट है वो है आपका डायमंड, कार्बन का फॉर्म है ये। और सेकंड पार्ट का आंसर है मर्क्यूरी। मर्क्यूरी जो है वो मेटल है लेकिन वो लिक्विड है, वो लिक्विड है। और ब्रोमीन वो ऐसा लिक्विड है जो नॉन मेटल है। Mention the name of metal for the following. दो मेटल, मतलब आपको नाम बताने हैं मेटल के। दो मेटल जो अलॉय किए गए आयरन के साथ ताकि स्टेनलेस स्टील बने, और दो मेटल जो ज्वेलरी के बनाने के काम में आते हैं। तो निकल और क्रोमियम, निकल और क्रोमियम को आयरन के साथ जोड़ा जाता है ताकि स्टेनलेस स्टील बने, और गोल्ड और प्लैटिनम दो मेटल हैं जिनसे ज्वेलरी बनती है, आभूषण बनते हैं। State three reason for the following facts. आपको तीन रीजन बताने हैं इन फैक्ट्स के। सल्फर नॉन मेटल है, मैग्नीशियम मेटल है, और आपको ये भी केमिकल इक्वेशन भी लिखनी है। तो देखिए सल्फर आपका नॉन मेटल है, मैग्नीशियम आपका मेटल है। इसलिए ये नॉन मेटल है सल्फर क्योंकि ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का पुअर कंडक्टर है, अच्छा कंडक्टर नहीं है। जबकि मैग्नीशियम इसलिए मेटल है क्योंकि ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का अच्छा कंडक्टर है। सल्फर नॉन मेटल इसलिए है, इसलिए क्योंकि ना ही ये मैलिएबल है, ना ये डक्टाइल है, ना ही आप इसके वायर बना सकते हैं, ना इसको, अ, शीट्स में बना सकते हैं। जबकि मैग्नीशियम के साथ दोनों ही चीज़ की जा सकती है, इसलिए मैलिएबल भी है, डक्टाइल भी है। अब एस और O2, अगर आप सल्फर को ऑक्सीजन के साथ मिलाएंगे तो सल्फर डाइऑक्साइड बनेगा, और सल्फर डाइऑक्साइड को आप एच टू ओ वाटर के साथ मिलाएंगे तो आपका एच टू एस ओ थ्री बनेगा, यानी कि सल्फरस एसिड बनेगा आपका। और सल्फर डाइऑक्साइड यहाँ पर एसिडिक ऑक्साइड है। जबकि यहाँ पर मैग्नीशियम में अगर बात करें, ये मेटल है, उसका कारण ये है कि देखिए मैग्नीशियम को ऑक्सीजन के साथ मिलाएं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है, जबकि आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड को आप वाटर के साथ मिलाएं तो क्या बनता है, M G O H whole twice, ये बनता है।
मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है आपका बेसिक है, जबकि सल्फर डाइऑक्साइड आपका एसिडिक है। What is cinnabar, how is metal extracted for cinnabar? तो सिनेबार क्या होता है? सिनेबार होता है H G S, H G S. और अगर आप सिनेबार को लेंगे, उसको रोस्ट करेंगे तो आपको मर्क्यूरी मिलती है। एच जी ओ बनता है जो थर्मली मतलब अनस्टेबल होता है, इस कारण से हमें मर्क्यूरी मिल जाती है। तो एच जी एस ऑक्सीजन के साथ जब मिलेगा तो एच जी ओ और सल्फर डाइऑक्साइड बनेगी। इस एच जी ओ के साथ को हीट इसमें पास की जाए तो एच जी और ओ आपको अलग अलग मिलेंगे, और एच जी एस के साथ ऑक्सीजन, ये इन दोनों में से दोनों देख लीजिए, एच जी एस में सीधा ऑक्सीजन आपने किया तब भी आपको एच जी और एस ओ टू मिलेंगे, और मर्क्यूरी को आप फिर प्यूरिफाई कर सकते हैं डिस्टिलेशन करके। Write the electron dot structures for potassium and chlorine. आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बताना है पोटेशियम और क्लोरीन का। तो पोटेशियम होता है, देखिए के के बाद आपका एक यहाँ पर पॉइंट है और क्लोरीन के ऊपर सेवन पॉइंट्स है, एक दो, ये दो, ये दो, ये दो और ये, क्योंकि इसके आउटर मोस्ट में यहाँ पर वन है इसलिए एक डॉट है, इसके आउटर मोस्ट में सेवन है, तो टू एट एट सेवन और टू एट सेवन, इसका जो एटॉमिक नंबर है सत्रह है, इसका आपका देखिए उन्नीस है, इसीलिए। Show the show the formation of KCl by the transfer of electrons. तो KCl कैसे बनता है? K से पहले K प्लस बनता है, इलेक्ट्रॉन ये एक छोड़ता है। क्लोरीन इस इलेक्ट्रॉन को लेगा या क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन को लेगा, Cl माइनस बनाएगा। यानी कि आपका जो K है, इसका जो जैसे K है, इसका एक डॉट है, अब ये इसके साथ मिलेगा यहाँ पर, यानी ये K प्लस, ये जो दोनों चीजें हैं ये आपस में मिलेंगी और KCl बनेगा। तो KCl में जो आयन है वो है K प्लस और Cl माइनस. अगला है state the electron dot structure for calcium and sulphur, यानी कि इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बताना है आपको कैल्शियम और सल्फर के लिए। तो कैल्शियम हो गया दो आठ आठ दो, यहाँ पर दो आपके आखिर में है, दो है ये। सल्फर आपके छः आखिर में है तो छः डॉट्स है इसके ऊपर। आपको फॉर्मेशन भी बताना है सी ए एस का ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। तो ये सी ए एस बनता कैसे है? कैल्शियम पहले दो इलेक्ट्रॉन देता है और ये दो इलेक्ट्रॉन सल्फर लेता है तो एस टू माइनस बनता है। अब ये जो कैल्शियम के बाहर दो है, ये और ये, ये आपके एक बॉन्ड बनाते हैं और फिर के कैल्शियम टू प्लस ये वाला और एस टू माइनस, ये दोनों आपस में मिलते हैं। जो आयन बनेंगे इसमें, जो कंपाउंड के एस है, एटॉमिक नंबर भी दिया हुआ है, कैल्शियम का ट्वेंटी है, यहाँ पर आप देख भी पा रहे हैं दो आठ आठ दो यानी ट्वेंटी, और आपका दूसरे का भी आपको दिया हुआ है जो एस है तो दस और छः सोलह, तो calcium two plus S two minus ये आपके कैल्शियम सी ए एस में प्रेजेंट है।
Write electron dot diagram for chlorine. Chlorine का एटॉमिक नंबर सत्रह दिया हुआ है और कैल्शियम का दिया हुआ है बीस। आपको फॉर्मेशन भी बताना है कैल्शियम क्लोराइड का ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, और आइडेंटिफाई करना है नेचर जो कंपाउंड बनेगा, और तीन फिजिकल प्रॉपर्टीज भी इसकी बतानी है। तो कैल्शियम है, सॉरी क्लोरीन है सत्रह, दो आठ सात, सत्रह, तो इसमें सात आप डॉट दिखा देंगे, यहाँ पर दो आठ आठ दो कैल्श-, जो कैल्शियम है, यानी कि दो आप क्रॉस यहाँ पर बाहर दिखाएंगे, तो कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन देगा और क्लोरीन ट्वाइस करके दो इलेक्ट्रॉन लेगा ताकि टू सी एल माइनस बना सके। यानी कैल्शियम का ये जो आपके बाहर है ये इससे कंबाइंड होगा एक से यहाँ पर, और फिर दूसरा कैल्शियम जो दू, एक दूसरा जो कैल्शियम का है वो दूसरे क्लोरीन से कंबाइंड होगा, यानी कि आपका सी ए टू प्लस और सी एल माइनस जो है वो दो है, तो सी ए सी एल टू बनेगा। ये बेसिकली, अ, आयोनिक कंपाउंड है। फिजिकल प्रॉपर्टीज अगर देखें तो हार्ड है और सॉलिड है, इसकी हाई मेल्टिंग, मेल्टिंग पॉइंट है और बॉइलिंग पॉइंट है, और ये सॉल्यूबल है पानी में, वाटर में। You are given samples of three metal, तीन मेटल के सैंपल आपको दिए गए, सोडियम, मैग्नीशियम और कॉपर। आपको सजेस्ट करना है, अ, कोई दो एक्टिविटी ताकि आप अरेंज कर सके इनको डिक्रीजिंग एक्टिविटी के ऑर्डर में। देखिए सोडियम रिएक्ट करता है कोल्ड वाटर से बहुत विगरसली, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन गैस बनती है। देखिए सोडियम अगर ये कोल्ड वाटर से रिएक्ट करता है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, हाइड्रोजन लिबरेट होती है। और मैग्नीशियम ये रिएक्ट नहीं करता है कोल्ड वाटर से, लेकिन हॉट वाटर के साथ ये रिएक्ट करता है और ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन लिबरेट होती है। तो इसका मतलब ये है कि सोडियम ज़्यादा रिएक्टिव है मैग्नीशियम से, ये बात तो क्लियर हो गई है ना। एक और चीज़ देख लीजिए, यहाँ पर एक एक्टिविटी है मैग्नीशियम और कॉपर है आपके पास। मैग्नीशियम को जब कॉपर सल्फेट से करेंगे तो मैग्नीशियम ने कॉपर को रिप्लेस कर दिया, कॉपर अलग हो गया, लेकिन कॉपर को मैग्नीशियम सल्फेट से करेंगे तो कोई रिएक्शन नहीं होगा। यू आर प्रोवाइडेड विथ, पहले मैं इसको तीन थे ना इसमें बता देता हूँ आपको। तो सोडियम आपका हो गया, मैग्नीशियम कॉपर में आपने देख लिया कौन सा है कि मैग्नीशियम ने कॉपर को रिप्लेस कर दिया, तो सोडियम फिर मैग्नीशियम फिर कॉपर, इस तरीके से आएगा। You are provided with magnesium ribbon and sulphur powder. आपको एक मैग्नीशियम रिबन मिला हुआ है और सल्फर पाउडर दिया हुआ है। आपको एक्टिविटी से बताना है कि मेटल ऑक्साइड ये बेसिक होते हैं और नॉन मेटल ऑक्साइड आपके एसिडिक होते हैं नेचर वाइज। तो एम कुछ इस तरीके से है कि हमको टेस्ट करना है कि नेचर जो ऑक्साइड का है जो मेटल्स और Non Metals द्वारा बनेगा, और आपको मटेरियल जो रिक्वायर्ड है उसमें सल्फर पाउडर, मैग्नीशियम रिबन है, पानी है वाटर, ब्लू लिटमस पेपर है, रेड लिटमस पेपर है। प्रोसीजर कुछ इस तरीके से बनेगा कि आपको मैग्नीशियम रिबन लेता है, लेना है टोंग से, पकड़ने का एक औजार होता है। तो टोंग से पकड़ेंगे और उसको बर्न करेंगे, जलाएंगे फ्लेम में एयर के प्रेजेंस में। आप जो प्रोडक्ट बनेगा उसको कलेक्ट करेंगे, उसको डिसॉल्व करेंगे वार्म वाटर में, फिर ऐड करेंगे जो लाल लिटमस पेपर है उस, उसको इसमें। आप देखेंगे जो चेंज इन कलर है और फिर डिसाइड करेंगे कि क्या ऑक्साइड नेचर क्या है उस ऑक्साइड का। फिर आप सल्फर को बर्न करेंगे, जलाएंगे एक डीफ्लैग्रेटिंग स्पून में और एयर के प्रेजेंस में जलाइए इसको, और जो, जो भी ऑक्साइड बना उसको वाटर में डिसॉल्व कर लीजिए। फिर डिप करिए जो ब्लू लिटमस पेपर है, जो नीला लिटमस, लिटमस पेपर है इस सॉल्यूशन में, और देखें कि क्या चेंज होता है कलर का, और डिसाइड करिए कि नेचर क्या है इस ऑक्साइड का। तो ऑब्जर्वेशन कुछ इस तरीके से होगा कि जो ऑक्साइड बनेगा मेटल्स द्वारा वो रेड को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है लिटमस को, जबकि ऑक्साइड जो नॉन मेटल का बनेगा वो ब्लू को रेड, रेड में चेंज कर देगा। इसका केमिकल रिएक्शन कुछ इस तरीके से है, ये मैग्नीशियम है, इसके साथ ऑक्सीजन में बन के तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना। मैग्नीशियम ऑक्साइड जो बेसिक ऑक्साइड है उसको हॉट वाटर में डाला तो मैग्नीशियम, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना, जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यहाँ बन रहा है, ये आपका बेसिक ऑक्साइड है। सल्फ एस को O2 के साथ किया तो सल्फर डाइऑक्साइड बना, और सल्फर डाइऑक्साइड को वाटर के साथ किया तो सल्फरस एसिड बना, यानी कि ये आपका सल्फरस, सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो आपका एसिडिक ऑक्साइड है। तो कंक्लूजन ये आप ड्रॉ करेंगे कि मोस्टली जो मेटल ऑक्साइड्स हैं वो बेसिक नेचर में होते हैं, जबकि नॉन मेटल जो ऑक्साइड होते हैं वो एसिडिक नेचर के होते हैं। लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है ये। An ore on treatment with dilute hydrochloric acid produce brisk effervescence. एक ऐसा ओर है और जो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड से जब इसको ट्रीट किया जाता है तो बहुत एफरवेसेंस पैदा करता है, ब्रिस्क। अब किस टाइप का ये ओर है और आपको स्टेप्स भी बताने हैं ताकि आप मेटल निकाल सके इस ओर से, एनरिच्ड ओर से। एक और चीज़ है कि कॉपर कॉइन को लिया गया और इसको डाला गया, इमर्स किया गया सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन में कुछ समय के लिए। क्या चेंज हो रहा है कॉइन में और कलर में इस सॉल्यूशन के, बैलेंस्ड इक्वेशन भी लिखनी है। तो पहले का उत्तर यह है कि ये कार्बोनेटेड ओर है और कैल्सिनेशन अगर आप देखें तो यहाँ पर कार्बोनेट ओर को हीट, जैसे जिंक कार्बोनेट है इसको हीट किया जा रहा है लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर में, और ऑक्साइड बनेगा जिंक ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। अब इसका रिडक्शन किया जाएगा कार्बन से, जो जिंक ऑक्साइड बन गया तो जिंक ऑक्साइड का रिएक्शन किया जा रहा है कार्बन से, ऑक्साइड और को हीट किया जाएगा कार्बन के साथ, तो जिंक निकल आएगा और सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड अलग हो जाएगी।
दूसरे का अगर उत्तर दिया जाए तो कॉपर है, अगर इसको AgNO3 यानी कि सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन में डाला जाए तो Ag अलग हो जाएगा, कॉपर इसकी जगह ले लेगा। तो कॉपर नाइट्रेट बना और Ag यानी कि सिल्वर अलग हो गया। क्योंकि कॉपर, क्योंकि ये ज़्यादा रिएक्टिव है सिल्वर से, वो डिस्प्लेस करेगा सिल्वर को सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन से, और एक डिपोजिशन हो जाएगा सिल्वर का कॉपर कॉइन में, कॉपर के कॉइन के ऊपर। जो कलर है सॉल्यूशन का वो क्या हो जाएगा, नीला हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। Give reasons for the following, आपको रीजन बताने हैं। School bells are made up of metal. School bell जो होते हैं वो मेटल के बने होते हैं और इलेक्ट्रिक वायर जो होते हैं वो कॉपर के बने होते हैं। ये इसलिए होता है क्योंकि जो मेटल है वो सोनोरस है। सोनोरस क्या होता है? जब आप किसी भी औजार से उस हार्ड सब्सटेंस से उसको मारते हैं या उस पर चोट करते हैं तो वो एक आवाज़ पैदा करता है और उसको इस शेप में बनाया जाता है, बेल के शेप में, कि जो उसके साउंड है वो इस तरीके से वाइब्रेट करे कि वो बहुत दूर तक पहुंचे। और इलेक्ट्रिक वायर्स, इसको हम कॉपर से क्यों बनाते हैं? क्यों? क्योंकि ये अच्छे कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी के, बहुत अच्छे कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी के। आपको सजेस्ट करना है मेथड जो रिडक्शन का है for the following metal during their metallurgical process. तो मेटलर्जिकल प्रोसेस में के दौरान आपको मेथड तैयार करना है या पता करना है रिडक्शन का इन मेटल्स का। Metal A which is one of the last, second and third position in the reactivity. Metal A जो पहला, दूसरा और तीसरा पोजीशन है रिएक्टिविटी का, एक एक करके देखते हैं। तो मेटल बी के बारे में भी है कि ये विगरस रिएक्शन देता है, चाहे वो वाटर है या एयर है, बड़ा विगरली ये रिएक्ट करता है। और मेटल सी ये एक्टिविटी सीरीज के बीच में रखा हुआ है। तो आप देखिएगा, एक ऐसे निकालेंगे, जब अगर एक जो एक्टिविटी सीरीज में काफी ऊपर है उसको केमिकल रिडक्शन से हम निकाल सकते हैं। इसमें हम कार्बन और या कार्बन मोनोक्साइड इसको यूज कर सकते हैं रिड्यूसिंग एजेंट की तरह, क्योंकि ये बहुत विगरसली एक्ट करता है बी, तो इसको हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से निकालेंगे। और मेटल सी क्योंकि ये मिडिल में है तो हम इसको कोई भी जैसे रिड्यूसिंग एजेंट ए एल के से यू ए एल को यूज कर सकते हैं इसको रिड्यूस करने के लिए। Define activity series of metal. Arrange the metal gold, copper, iron and magnesium in order of their increase in activity. पहले तो आपको एक्टिविटी सीरीज बतानी है मेटल की क्या होती है, फिर अरेंज करना है मेटल जो जैसे गोल्ड है, कॉपर है, आयरन है, मैग्नीशियम है, उनको इनके रिएक्टिविटी के हिसाब से।
तो इसका उत्तर इस तरीके से होगा कि जो सीरीज है मेटल की, जो इस तरीके से अरेंज की है कि वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में उनके रिएक्टिविटी, यानी कि जो पहला है वो ज़्यादा रिएक्टिव है, जो बाद में आएगा उससे वो कम रिएक्टिव है। लेकिन सबसे पहला जो है इस सीरीज में वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, जो सबसे आखिर का है वो सबसे कम रिएक्टिव है। तो इनको देखा जाए इसमें तो आपका A U, C U, F E और एम जी ये इस तरीके से आएगा, यानी कि चाहे गोल्ड हो, कॉपर हो, आयरन हो और मैग्नीशियम हो, ये अपने आप आपको इसी ऑर्डर में दिए हुए। फिर अगला सवाल है, what will you observe when some zinc pieces are put in copper sulphate solution. Zinc को अगर कॉपर, कोई जिंक के पीसेस अगर आप कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में डालेंगे तो आपको क्या मिलेगा? तो जिंक को कॉपर सल्फेट में डालेंगे तो देखिए ये ब्लू है, जो ब्लू सॉल्यूशन है इसका वो कलरलेस बन जाएगा क्योंकि जिंक जिंक सल्फेट बन गया है, और साथ में आपको एक कॉपर मेटल मिलेगा, राइट। तो ये कॉपर मेटल आपका होता है रेडिश ब्राउन, ये इस पर डिपॉजिट हो जाएगा। कुछ सिल्वर पीसेस इसको आप डालेंगे हरे हरे कलर के फेरस सल्फेट सॉल्यूशन में, तो आप देखें जब ये A G F E S O four के साथ मिलेगा तो कोई रिएक्शन नहीं आएगा, यानी कि आप सिल्वर पीस को पीसेस को आपके फेरस सल्फेट सॉल्यूशन में डाल रहे हैं तो कोई रिएक्शन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो ए जी है वो एफ ई को हटाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये एफ ई से कम रिएक्टिव है। ए जी जो है वो आयरन से एफ ई से बहुत कम रिएक्टिव है, तो कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। एक ग्रीन लेयर ये ग्रेजुअली आप देखेंगे कि ये बन जाएगी कॉपर प्लेट पे, अगर उसको आपने एयर पे हवा में एक्सपोज करके रखा हुआ है कुछ समय के लिए, बाथरूम में ही देख लीजिए। What could this green substance be? अब ये ग्रीन सब्सटेंस होता क्या है, होगा क्या? ये बेसिक कॉपर कार्बोनेट यानी कि C O C O three dot C O H two, ये बेसिक कॉपर कार्बोनेट बन जाएगा अगर आपने इसको एक्सपोज कर दिया एयर से और कुछ दिनों के लिए रख दिया तो ये बन जाएगा, वही आपका ग्रीन सब्सटेंस है। इसमें है नेम द फॉलोइंग, एक मेटल जिसको हम प्रिजर्व करते हैं केरोसिन में वो है सोडियम, क्योंकि अगर इसमें नहीं करेंगे ना तो ये एयर से आग के साथ मिलते ही बहुत ज़बरदस्त तरीके से रिग्रेसली रिएक्ट करता है। लस्टरस कलर्ड नॉन मेटल, ये आपका आयोडीन है, लस्टर यानी कि ये चमकता है और नॉन मेटल है। एक मेटल जो मेल्ट हो जाता है, विच कैन मेल्ट, अगर आप उसको अपने पाम में रखेंगे, अपने हाथों में रखोगे रखेंगे तो ये मेल्ट हो जाएगा, वो है गैलियम। और एक मेटल जो पुअर कंडक्टर है हीट का, वो है आपका लेड।
Explain why calcium metal after reacting with water starts floating on its surface. Calcium metal जब रिएक्ट करता है पानी के साथ तो वो फ्लोट क्यों करने लगता है सरफेस पे? आपको केमिकल इक्वेशन लिखना है, आपको एक और मेटल बताना है जो फ्लोट करता है कुछ समय बाद अगर उसको अपने पानी में रखा तो। तो कैल्शियम इसलिए फ्लोट करता है क्योंकि जो बबल है हाइड्रोजन गैस के जो बनती है तो वो आपके मेटल से चिपक जाती है और उस कारण, उन बबल के कारण वो ऊपर आ जाता है। जो कैल्शियम है जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है और ये हाइड्रोजन गैस का बबल इसको ऊपर ले आता है। इसी का दूसरा एग्जांपल दें तो मैग्नीशियम रिएक्ट करता है हॉट वाटर के साथ और वो फ्लोट करने लगता है क्योंकि जो बबल है हाइड्रोजन गैस के वो स्टिक हो जाते हैं, चिपक जाते हैं उसके सरफेस में, तो वो भी आके ऊपर तैरने लगता है। रीजन देने हैं एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसको कंसीडर किया जाता है एम्फोटेरिक ऑक्साइड। ये इसलिए एम्फोटेरिक बोला जाता है इसको क्योंकि ये रिएक्ट करता है एसिड के साथ, साथ में बेसिस के साथ, सॉल्ट और वाटर बनाता है। अब देखिएगा कि ये Al जो है वो कम इलेक्ट्रो पॉजिटिव है मेटल से, तो ये एक एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाता है जब ये रिएक्ट करेगा एसिड से और साथ में जब ये रिएक्ट करेगा बेस के साथ। Ionic compound conduct electricity in a molten state. क्यों ऐसा क्यों होता है कि जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं अगर मॉल्टन स्टेट में है तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। बस सीधी सी बात है, अगर कोई चीज इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रही है ना, या तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे या आयंस होंगे। तो आयोनिक कंपाउंड इलेक्ट्रिसिटी इसलिए कंडक्ट करते हैं मॉल्टन स्टेट में क्योंकि जो आयन होते हैं ये फ्री हो जाते हैं, ये मूव करते हैं आपके मॉल्टन स्टेट में, इसी कारण से ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। Explain the formation of ionic compound जो है CaO इलेक्ट्रॉन के with electron dot structure, electron dot structure इसका बताएंगे। एटॉमिक नंबर कैल्शियम का और ऑक्सीजन का 20 और 8 है, तो इस तरीके से बताएंगे। कैल्शियम आपका है 2882, 20 के लिए हमने बताया 2882, और जब ये कैल्शियम 2 प्लस बनाता है यानी कि 2 इलेक्ट्रॉन छोड़ता है तो 288 हो जाता है। ऐसे ऑक्सीजन है 2 और 6, ये 2 इलेक्ट्रॉन लेता है 2 8, दोनों के दोनों आपके ऑक्टेट उन्होंने पूरा कर लिया। अब उसके बाद आप इसको इस तरीके से दिखाएंगे सी ए टू प्लस और ओ टू माइनस, ये कॉम्बिनेशन है। आपको बताना है कॉन्स्टिट्यूएंट मेटल्स ब्रॉन्ज के, तो ब्रॉन्ज किससे बनता है? कॉपर और टिन से। किससे बना? ब्रॉन्ज बना कॉपर और टिन के साथ। A metal X acquires a green color coating on its surface on exposure to air. एक मेटल ऐसा है जो जिस पे ग्रीन कलर आ जाता है, कोटिंग आ जाती है यदि ये एयर को एक्सपोज किया जाए। आपको आइडेंटिफाई करना है मेटल को, बताना भी है कि कौन सा प्रोसेस है जिसके कारण ये चेंज हुआ, नाम और केमिकल फार्मूला लिखना है इसका ग्रीन कोटिंग का, और दो इंपॉर्टेंट मेथड बताने हैं ताकि इस प्रोसेस को प्रिवेंट किया जा सके। तो जो मेटल है वो कॉपर है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं कोरोजन। और जो दूसरे का आंसर है वो ये है कि यह है बेसिक कॉपर कार्बोनेट।
इस कारण से ये ग्रीन कोटिंग आती है सी ओ सी ओ थ्री और dot C U O H whole twice. ये आपका बेसिक कॉपर कार्बोनेट है। और अगर इसको प्रिवेंट करने के तरीके ये हैं कि आप या तो कोट कर दें इसको टिन से, टिन की लेयर बना दें इसके ऊपर, या इसको मिक्स कर दें बाकी मेटल के साथ ताकि इसको आप एलॉय का शेप दें, एलॉय बना दें इसको। Write balance equation for the reaction of, balance equation बतानी है रिएक्शन जो हो रहे हैं। एल्यूमिनियम जब हीट किया जाएगा एयर में, आपको प्रोडक्ट भी बताना है। तो एल्यूमिनियम को अगर आप ऑक्सीजन के साथ मतलब एयर के प्रेजेंस में हीट करेंगे तो ए एल टू बन, ओ थ्री बनेगा, जो कि आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, aluminium oxide A L two O three. Iron F E को स्टीम के साथ यानी कि पानी एच टू ओ के साथ करेंगे तो F E three O four बनेगा और हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी, यानी कि आयरन टू, देखिए ये आयरन टू से आयरन थ्री ऑक्साइड बनेगा, iron two iron three oxide, right, क्योंकि यहाँ एफ ई थ्री है देखिएगा। और यहाँ पर कैल्शियम जब पानी के साथ रिएक्ट करेगा, कैल्शियम अगर वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, हाइड्रोजन लिबरेट होगी। जो बबल है हाइड्रोजन के वो इसके साथ चिपकेंगे और ये आपके सरफेस पे फ्लोट करेगा, राइट, इसीलिए फ्लोट करता है। ये इसका उत्तर है कि क्यों ये फ्लोटिंग शुरू कर देता है। आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखनी है इन रिएक्शन की। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्ट करता है एल्यूमिनियम पाउडर से, तो जब dilute sulphuric acid H two S O four aluminium से रिएक्ट करेगा तो A L two S O four whole thrice बनेगा और हाइड्रोजन लिबरेट होगी। इसी तरीके से जब डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिएक्ट करेगा आपके सोडियम कार्बोनेट से N A two C O three से, तो सोडियम क्लोराइड बनेगा और साथ में एच टू ओ और सी ओ टू रिलीज होगी। कार्बन डाइऑक्साइड जब आप पास करेंगे लाइम वाटर पे यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पे, तो व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा कैल्शियम कार्बोनेट का और पानी बनेगा H two O. What is meant by rusting? Rusting क्या होती है? आपको लेबल डायग्राम से एक एक्टिविटी बतानी है ताकि आप वो सारे कंडीशन जिससे जिसके कारण आयरन में रस्टिंग होती है, उसका कोरोजन ही है, कोरोजन के कारण ही रस्टिंग होती है, रस्टिंग होगी तो कोरोजन होगा, ये बताना है आपको। तो देखिए जो ऐसा प्रोसेस जिसमें आयरन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है मॉइस्चर या एच टू ओ के प्रेजेंस में, ऑक्सीजन है यहाँ पर। अब इससे क्या होता है, एक रेडिश ब्राउन कोटिंग आ जाती है जिस जो होती है हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, यानी कि हाइड्रेटेड फेरिक आयरन ऑक्साइड तो ये है एफ ई टू ओ थ्री और एक्स एच टू यानी कि एक्स नंबर हो सकता है कोई भी। तो ये इसी को हम रस्टिंग कहते हैं। तो इसके लिए करेंगे क्या, आप तीन boiling test tube A B C लीजिए, एक ये, दो ये, तीन ये। उसके बाद इसमें पानी डालिए टेस्ट ट्यूब ए में, इसमें आयरन के नेल डाल दीजिए यानी कि आप कीले डाल दीजिए और कॉर्क लगा दीजिए। अब थोड़ा सा बॉइल्ड मतलब उबला हुआ डिस्टिल्ड वाटर एक दूसरे टेस्ट ट्यूब बी में डालिए, यहाँ पर आयरन एल, आयरन नेल डाल दीजिए, इसमें भी कीले डाल दीजिए और एक एम एल आप ऑयल डाल सकते हैं, ये ऑयल फ्लोट करेगा और जो एयर है, मतलब इसके ऊपर ऑयल इस तरीके से डालेंगे कि एयर से कनेक्शन बंद हो जाएगा, मतलब पानी के उसके लेयर पे, डिस्टिल्ड वाटर के लेयर पे आप ऑयल केवल एयर के प्रिवेंशन के कारण डाल रहे हैं। टेस्ट ट्यूब थ्री में जाइए, यहाँ पर भी आयरन एल लीजिए और यहाँ पर calcium hydroxide, anhydrous calcium chloride उसमें डाल दीजिए, फिर कॉर्क कर दीजिए और ये इनको एक दिन के लिए रखिए और ऑब्जर्व करिए। कहने का मतलब ये है कि ए ये है, बी ये है, सी ये है, दोनों में यहाँ पर एयर है। यहाँ पर आपने केवल नेल डाला, यहाँ पर आपने उसके ऊपर तेल डाल दिया, एयर की एंट्री बंद हो गई, और यहाँ पर आपने तीसरे वाले में एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड डाला। ऑब्जर्वेशन क्या होगा एक दो दिन के बाद, जो आयरन नेल है टेस्ट ट्यूब ए में ये रस्टिंग इसकी शुरू हो जाएगी क्योंकि इसको एयर भी मिल रही है, वाटर भी मिल रही है। जो दूसरे में है आयरन नेल, ये रेस्टिंग रस्टिंग इसकी नहीं होगी, क्यों? क्योंकि एयर का कनेक्शन ही नहीं हुआ, ओके, एयर आई नहीं इसमें। और सी की बात करें इस तीसरे में, जहां आपने अपने एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड मिला था, तो यह रस्टिंग नहीं होगी, क्यों? क्योंकि ना तो इसको एयर मिल पाया ना इसको वाटर मिल पाया। तो आयरन, एयर और वाटर दोनों के प्रेजेंस में रस्टिंग होती है, ये हम इससे कह सकते हैं। Show the formation of Na2O by the transfer of electron between the combining atom. Na2O कैसे बनता है ये बताना है। तो Na2 किस किस तरीके से बनता है, ये Na plus है, ये Na plus है और ये आपका O है, एक इससे मिलेगा, एक इससे मिलेगा, दोनों यहाँ पर मिलेंगे तो Na plus twice है, ये ऑक्सीजन आपका एक है। Why are ionic compounds usually hard? ये क्यों होते हैं आयोनिक कंपाउंड हार्ड क्यों होते हैं? क्यों? क्योंकि एक बड़ा स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है अट्रैक्शन, जो अपोजिटली चार्ज आयंस इसके अंदर मिलते हैं, उसके कारण एक बड़ा स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है अट्रैक्शन का, इस कारण से। अगला है how is it that ionic compounds in the solid state do not conduct electricity but they do so when they are in molten state. Ionic compound जब सॉलिड होते हैं तब तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते, लेकिन जैसे ही मॉल्टन स्टेट में या गीले उसमें आ जाते हैं ये स्टेट में, तो ये कंडक्ट करने लगते हैं। उसका कारण ये है कि सॉलिड स्टेट में जो आयंस हैं वो फ्री नहीं होते, लेकिन मॉल्टन स्टेट में डालते ही ये फ्री हो जाते हैं और ये कंडक्ट करना शुरू कर देते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। आपको डायग्राम के साथ बताना है ट्रांसफर जो इलेक्ट्रॉन का हो रहा है एटम जब एमजीओ बनता है, एटम्स का जब एमजीओ बनता है, सिंबल भी बताने हैं कैटायन और एनायन के एमजीओ। तो अब देखिए एमजी है, डायग्राम यही है, यहाँ पर दो इसके पास है, ऑक्सीजन के पास दो चाहिए, तो ये इसके साथ कंबाइन होता है, ये इसके साथ कंबाइन होता है और Mg2 plus और O2 minus बनता है। एमजीओ में Mg2 plus ये कैटायन है, जो भी पॉजिटिव साइन का होता है वो कैटायन होता है, और O2 minus यानी कि ये एनायन है। तो दूसरा जो है name the solvent in which ionic compounds are generally soluble. तो आयोनिक कंपाउंड्स पानी में सॉल्युबल होते हैं। Why are aqueous solution of ionic compounds able to conduct electricity? तो एक्वस सॉल्यूशन आयोनिक कंपाउंड के कैसे कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी? क्यों? क्योंकि देखिए मेन चीज ये होती है इसमें कि अगर आपको फ्री आयंस मिल गए तो वो कंडक्ट करना शुरू कर देंगे इलेक्ट्रिसिटी। तो एक्वस सॉल्यूशन में आयंस होते हैं जो आराम से फ्रीली मूव करते हैं और वो कैरी कर जाते हैं करंट को। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं, आपको चूज करना है एम्फोटेरिक ऑक्साइड इन सब ऑक्साइड में Na2O है, जिंक ऑक्साइड है, Al2O3 है, CO2 और H2O है। तो वो ऑक्साइड ऑक्साइड्स जो रिएक्ट करते हैं एसिड्स के साथ, साथ में बेसिस के साथ, ताकि सॉल्ट या वाटर प्रोड्यूस हो, उसे हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड करते हैं, ऑक्साइड्स कहते हैं। Na2O, zinc oxide, ये सारे एम्फोटेरिक ऑक्साइड हैं जो हमारे पास ये ऑक्साइड दिए हुए हैं। इसमें Na2O और Z, Z, ZnO ये आपके एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं। आपको ये टर्म्स डिफाइन करने हैं, मिनरल ओर और गैंगी। गैंगी बोलते हैं इसको, गैंगी बोलते हैं, गैंगी ठीक रहेगा। मिनरल, मिनरल क्या है? ये आपके नेचुरल ऑकरिंग सब्सटेंस है, ये आपको, आपको अर्थ क्रस्ट पे मिलेंगे। अब जिससे मेटल निकाला, निकाला और नहीं निकाला जा सकता, यानी कि मे और मे नॉट बी एक्सट्रैक्टेड, हो सकता है प्रॉफिटेबली निकाला जा सकते, जा सके, हो सकता है इकोनॉमिकली नहीं निकाला जा सके। तो जैसे एल्यूमिनियम कैन आराम से आप इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं प्रॉफिटेबली माइका से, तो ये आपका एग्जाम्पल हो सकता है। ओर की बात करें तो ये रॉक जैसा मटेरियल होता है, इसमें काफ़ी सारे मिनरल होते हैं, तो मेटल इसमें एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है प्रॉफिटेबली। जैसे जिंक ब्लेंड, ये एक ओर है जिंक का, जिससे जिंक को प्रॉफिटेबली इकोनॉमिकली मतलब फायदे से निकाला जा सकता है। ऐसा ना हो कि हम निकालने की कोशिश करें, हमारा जितना पैसा उस मेटल को निकालने में मिलेगा उससे ज़्यादा हमारा खर्चा हो जाए। यही प्रॉफिटेबिलिटी और इकोनॉमिकली की बात हो रही है यहाँ पे। गैंगी क्या है? ये भी रॉकी मटेरियल है, ये मिनरल के जो मिनरल है उसके साथ, मतलब जो ओर के अंदर मिनरल है उसके साथ रहता है। तो FeO अगर आप देखें, जब कॉपर का एक्सट्रैक्शन करते हैं तो FeO उसके साथ गैंगी होता है। आपको केमिकल नेम लिखना है, जो कोटिंग होती है जो, जो सिल्वर पे बनती है, कॉपर आर्टिकल पे बनती है, जब इसको हम कुछ दिनों के लिए मॉइस्ट एयर, यानी कि जिसमें मॉइस्चर हो ऐसी एयर पे हम एक्सपोज कर दें, तो देखिए जो Ag2S है यानी कि सिल्वर सल्फाइड, ये सिल्वर पे बनता है, और C U C O three dot C U O H twice यानी कि बेसिक कॉपर कार्बोनेट, राइट, ये बनता है आपका कॉपर पे। Explain what is galvanization, what purpose is served by galvanization क्या होता है?
अगर आप किसी भी, जैसे आयरन, मेन चीज ये होता है आयरन की बात हम करते हैं जब गैल्वेनाइजेशन होता है, तो जिंक की कोटिंग को हम गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। तो इससे आयरन की रस्टिंग जो होती है वो उससे प्रिवेंशन होता है। आपको एलॉय बताना क्या है, कैसे एलॉय को हम बनाते हैं और कैसे जो प्रॉपर्टी होती है आयरन की चेंज होती है जब इसमें कार्बन मिलाते हैं और निकल क्रोमियम मिलाते हैं। तो एलॉय क्या है, ये एक मिक्सचर है दो या दो से अधिक मेटल का, होमोजेनियस होमोजेनियस मिक्सचर है। इनमें हो सकता है नॉन मेटल भी हो। तो एलॉय को हम कैसे प्रिपेयर करते हैं, जब दो और दो मेटल, दो से अधिक मेटल जितने भी हमको मिलाने हैं उनको हम मेल्ट करते हैं साथ। अब जैसे ही हम कार्बन मिलाएंगे, इसका इसका जवाब दे रहा हूं मैं, जैसे ही कार्बन मिलाएंगे तो आयरन में रस्टिंग नहीं होती है फिर। और निकल और क्रोमियम, जब हम एक अलॉय बनाएंगे आयरन का निकल और क्रोमियम के साथ, तो हमको स्टेनलेस स्टील मिलता है जो कि मेलेबल भी होता है, और मेलेबल मतलब उसको हम आराम से, मेलेबिलिटी मतलब वायर खींच सकते हैं, डक्टाइल मतलब उसको प्लेट में बना सकते हैं। तो दोनों चीज़ें, क्योंकि ये उस क्वालिटी में आ गया और इसमें रस्टिंग फिर नहीं होती है। Differentiate between roasting and calcination, roasting और कैल्सिनेशन में अंतर बताइए। Explain the two with the help of suitable chemical equation, chemical equation के साथ बताइएगा इसको, और कैसे जिंक को एक्सट्रैक्ट करते हैं उसके ओर के साथ। तो रोस्टिंग और कैल्सिनेशन अलग अलग देखिए, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जो सल्फाइड हो रहे थे, जैसे ये जिंक सल्फाइड है, इसको हीट किया ऑक्सीजन के प्रेजेंस में और ये जिंक ऑक्साइड बनाता है, इसे हम रोस्टिंग कहते हैं। कैल्सिनेशन का मतलब है एक ऐसा प्रोसेस जिसमें जो कार्बोनेट ओर होता है, जिंक कार्बोनेट यहाँ देख रहे हैं, इसको एब्सेंस ऑफ एयर में, ध्यान रखिएगा, हीट करेंगे बगैर एयर के प्रेजेंस में, और ये आपका जिंक ऑक्साइड बनाता है। और रिडक्शन की बात करें, जिंक कैसे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं ओर से, तो रिडक्शन प्रोसेस से करते हैं। जिंक ऑक्साइड आपका जो बना उसको ये सी के साथ, कार्बन के साथ रिएक्ट करवाते हैं और जिंक अलग निकल जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड लिबरेट हो जाती है। अगला सवाल है, name two metals that can be used to reduce metal oxide to metal. तो आपने अभी भी देख लिया उसका, इसमें हम एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम को भी जोड़ देते हैं, दो ऐसे मेटल जो हम यूज कर सकते हैं ताकि मेटल ऑक्साइड को रिड्यूस किया जा सके और मेटल निकाला जा सके। In the formation of compound between two atoms A and B, एक कंपाउंड बन रहा है, दो एटम है ए और बी, ए लूज करता है दो इलेक्ट्रॉन, बी गेन करता है वन इलेक्ट्रॉन। क्या नेचर होगा इस जो बॉन्ड बनेगा ए और बी के बीच में, और सजेस्ट भी करना है फार्मूला कंपाउंड का जो ए और बी के बीच में बनेगा। तो देखिए ये आयोनिक बॉन्ड बनेगा, पहली चीज तो ये है, और इसका फॉर्मेशन होगा ए बी टू, क्योंकि ए जो है ये लूज करता है दो इलेक्ट्रॉन तो ए टू प्लस आएगा, बी जो है गेन करता है एक इलेक्ट्रॉन तो बी माइनस आएगा, तो इस दो को पूरा करने के लिए ए बी टू बनेगा ये इस तरीके से। और क्योंकि यहाँ पर शेयरिंग नहीं हो रही है बल्कि आदान प्रदान हो रहा है आपके इलेक्ट्रॉन्स का, इसलिए आयोनिक बॉन्ड बनेगा। बी की बात करें तो on similar lines explain the formation of MgCl2। तो MgCl2 कैसे बनता है? मैग्नीशियम में क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन दे दिए और यही दो इलेक्ट्रॉन किसने ले लिया, क्लोरीन ने, और दो, एक क्लोरीन दो क्लोरीन, यानी कि हर एक क्लोरीन ने दो क्लोरीन ने दो इलेक्ट्रॉन लिए तो Cl माइनस बना। तो Mg2 प्लस और Cl माइनस टू इस तरीके से बनता है, बिल्कुल इसी तरीके से दिखाइएगा इसको। Common salt conducts electricity only in molten state, यानी कि जो NaCl होता है मॉल्टन स्टेट में कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी, उस आपके सॉलिड स्टेट में नहीं करता, क्योंकि Na प्लस और Cl माइनस ये फ्री हो जाते हैं, फ्री हो जाते हैं, मूव करते हैं मॉल्टन स्टेट में, और इसीलिए ये क्योंकि फ्री आयंस मिल गए इसलिए कंडक्टिविटी होती है इलेक्ट्रिसिटी की, लेकिन सॉलिड स्टेट में ऐसा नहीं होता है। Why is melting point of NaCl high? ये इसलिए होता है क्योंकि Na प्लस और Cl माइनस में बड़ा जबरदस्त अट्रैक्शन है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है, जो फोर्स है वो अट्रैक्टिंग फोर्स बड़ी काफी जबरदस्त है, इसी के कारण। Carbon can not be used as reducing agent to obtain Mg from MgO। क्यों? मैग्नीशियम को मैग्नीशियम ऑक्साइड से पाने के लिए कार्बन को यूज नहीं कर सकते, क्यों? उसका उत्तर ये है कि जो Mg है मैग्नीशियम, ये ज्यादा स्ट्रॉन्गर रिड्यूसिंग एजेंट है कार्बन से, तो कम वाले को कैसे यूज कर सकते हैं Mg को निकालने के लिए। How is sodium obtained from molten sodium chloride, आपको इक्वेशन भी बतानी है। तो ये NaCl है, मॉल्टन है, इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, सोडियम और क्लोरीन मिलता है आपको। तो सोडियम कैसे मिलता है? मॉल्टन NaCl से इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा। How is copper obtained from sulphide ore, copper कैसे मिलता है सल्फाइड ओर से? तो कॉपर ओर इज ये है क्या? पहले तो इसको कॉन्सेंट्रेट किया जाता है फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस के द्वारा। दो तीन चीजें हैं इसमें, इसको देखिएगा। पहले हम रोस्टिंग करते हैं, यानी कि आपका कॉपर सल्फाइड है, इसको ऑक्सीजन के साथ तो Cu2O बना, सल्फर डाइऑक्साइड निकल गई। फिर हाँ हमारा है बेसेमराइजेशन, जो कॉपर ऑक्साइड है वो रिएक्ट करता है Cu2S से, जब हीट करेंगे इसमें ब्लिस्टर बनते हैं कॉपर के और सल्फर डाइऑक्साइड, यानी कि Cu2S जो है वह हम जब Cu2O के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो कॉपर अलग से निकल जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकल आएगा। तो ब्लिस्टर कॉपर इसको हम और क्लीन करते हैं, प्योरीफाई करते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग से। How is the method of extraction of metal high up in the reactivity series different from that for metals in the middle? जो तरीका है एक्सट्रैक्शन का, मेटल जो रिएक्टिव, रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है वो अलग है जो मेटल बीच में आते हैं। Why is the same process can not be applied for them? क्या दो, दोनों में सेम प्रोसेस क्यों नहीं अप्लाई कर सकते? इक्वेशन बतानी है आपको एक्सट्रैक्शन सोडियम की। देखिए जो मेटल आपकी अगर इस तरीके से मैं सीरीज बनाऊं तो कुछ मेटल यहाँ होंगे, कुछ मेटल यहाँ होंगे, कुछ मेटल यहाँ होंगे, यानी ये हाईली रिएक्टिव है, ये थोड़ा सा मॉडरेट है, ये कम रिएक्टिव है। तो मेटल जो इस, इस जगह पे होंगे सीरीज पे, वो कैसे निकाले जाते हैं? वो इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन होता है, क्योंकि ये जो मेटल है ये इतने स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है और इसको हम केमिकल रिएक्शन से नहीं, रिडक्शन से नहीं निकाल पाएंगे।
लेकिन जो मेटल आपके बीच में आते हैं, मिडिल ऑफ सीरीज में आते हैं, वो थोड़े कम रिएक्टिव होते हैं, उसको हम केमिकल रिडक्शन से निकाल सकते हैं। और जो सेम प्रोसेस है हम दोनों में नहीं लगा सकते क्योंकि रिएक्टिविटी का अंतर है, है ना। जो एक्सट्रैक्शन है सोडियम का उसको हम इलेक्ट्रोलिसिस से निकालते हैं, मॉल्टन सोडियम क्लोराइड से, ये मॉल्टन स्टेट है, जो मॉल्टन मतलब होता है लिक्विफाइड स्टेट। तो NaCl है, इसको इलेक्ट्रोलिसिस इस पे करते हैं तो सोडियम और क्लोराइड आपको अलग अलग मिल जाती है। Write the names and symbols of two most reactive metals. आपको नाम और सिंबल बताना है, दो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स कौन से हैं। इसके बाद आपको एक्सप्लेन करना है, ड्रॉ करना है electronic structure, how any one of the two metals react with halogen, halogen के साथ कैसे इनमें से कोई एक रिएक्ट करेगा। इसके अलावा आपको चार फिजिकल प्रॉपर्टीज भी बतानी है जो कंपाउंड बनेगा। तो पोटेशियम के और सोडियम Na, ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स हैं, के और Na। इनका इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर इस तरीके का है कि इनके पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है। जैसे आप ये के देखिए, एक डॉट यहाँ पर एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, इसी तरीके से Na के साथ भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अब जो हेलोजन होते हैं उनके पास सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनको एक चाहिए होता है ताकि वो ऑक्टेट पूरा कर सके। के के पास एक है, इनको एक चाहिए, तो यहाँ बिल्कुल कॉम्बिनेशन बन जाता है। और इस तरीके से जैसे कि ए प्लस या कोई भी हेलोजन आप ले लीजिए, सेम चीज सोडियम के साथ होती है। एफ इसमें हेलोजन है आपका। अब चार जो फिजिकल प्रॉपर्टी है जो कंपाउंड बनते हैं इन एलिमेंट से, हेलोजन के साथ कॉम्बिनेशन से, तो इनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, सॉल्युबल होते हैं पानी में, सॉल्युबल है वाटर में, और इलेक्ट्रिसिटी कंटेन करते हैं, कंडक्ट करते हैं ये मॉल्टन स्टेट में, लेकिन सॉलिड स्टेट में नहीं करते। और ये सॉलिड होते हैं और थोड़े हार्ड होते हैं। A metal M, which is one of the best conductor of heat and electricity used in making electric wire, is found in nature as sulfide ore. एक मेटल एम ऐसा है, ये मेटल एम ऐसा है जो एम टू एस की तरह आप मिलता है नेचुरली, और ये इलेक्ट्रिसिटी और हीट का बहुत बढ़िया कंडक्टर है। आपको एम बताना है क्या और कौन सा प्रोसेस सूटेबल होगा। एक्सट्रैक्शन अगर करना है एम को एम टू एस से, मतलब सल्फाइड से इसको निकालना है, बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी है आपको, और लेबल डायग्राम से आपको बताना है कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग कैसे होगी मेटल की। तो एक एक करके चलते हैं। ये जो मेटल है वो है C two S, C two S से निकलता है, ये कॉपर है ये। तो रोस्टिंग और बेसेमराइजेशन होता है। देखिए ये जो सी एम टू एस यानी कि सी यू टू एस है, ऑक्सीजन के साथ इसको मिलाते हैं तो सी यू टू ओ बनता है। फिर ये सी यू टू ओ फिर से इसके साथ रिएक्ट करवाते हैं बेसेमराइजेशन, तो इससे आपका कॉपर निकल आता है। तो इसे इसको हम कॉन्सेंट्रेट करते हैं फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस से, और जो इम्प्योर कॉपर होता है उसको फिर और प्योरीफाई किया जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग से। तो इम्प्योर मेटल को लिया जाता है एनोड की तरह, जबकि प्योर मेटल को लिया जाता है कैथोड की तरह। और जो सॉल्ट है, सोल्यूबल सॉल्ट है मेटल का, उसको एज अ इलेक्ट्रोलाइट लिया जाता है। और जो इलेक्ट्रिक करंट है उसको पास किया जाता है, इम्प्योर मेटल चेंज हो जाता है आयंस में जो इलेक्ट्रॉन लेते हैं कैथोड पे, और जो जो प्योर मेटल है उसमें चेंज हो जाते हैं। इम्प्योरिटीज एनोड में एज अ मड निकल आती है। तो अगर इस चीज़ को मैंने जो बताया उसको डायग्रामेटिकली समझाने की कोशिश करूं तो कुछ इस तरीके से हो रहा है कि एनोड पे आपका इम्प्योर फॉर्म है और फिर ये आपके पास ये देखिए इलेक्ट्रॉन लूज करता है, एम एन प्लस बनाता है। फिर ये एम एन प्लस कैथोड पे क्या हो रहा है, ये एम एन प्लस जो है वो एन इलेक्ट्रॉन लेता है और प्योर मेटल बनाता है। तो ये एनोड है जो इम्प्योर मेटल का है, ये आपका कैथोड है जो प्योर मेटल है, और ये आपका जो सोल्यूशन है वो मेटल का सॉल्ट है जिसको हम इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। तो ये जो यहाँ पर है आपका, बाकी जो एनोड का एनोड का मड है वो यहाँ जमा हो जाता है। Give reasons for the following. Silver और कॉपर लूज करते हैं अपनी शाइन, अपनी शाइन लूज करते हैं जब उनको एक्सपोज किया जाए एयर के साथ। आपको सब्सटेंस बनाना बताना है कि जो सरफेस पे बन जाता है। ऐसे टार्निश्ड कॉपर वेसल जो जिनमें जिनके ऊपर कोई परत जम गई है और वो कॉपर ठीक नहीं लग रहा है, वो अगर आप टैमरिन का जूस लें, यानी कि जो इमली आपने सुना होगा, इमली का जूस लें, या फिर आप लेमन का भी ले सकते हैं, उसको लेंगे तो ये क्लीन हो जाता है। कैसे? और एल्यूमिनियम ज़्यादा रिएक्टिव है आयरन से, लेकिन फिर भी उसमें कम करोजन होता है एल्यूमिनियम में अगर आयरन को देखें, जब दोनों को ही आप एक्सपोज कर देंगे हवा में। तो एक एक करके इसका जवाब देंगे। ये मेटल कोरोड होते हैं, जब आप सिल्वर और कॉपर को बाहर रखते हैं तो इसमें कोरोजन होता है, कोरोजन के कारण इसमें रस्ट पैदा हो जाता है। तो सिल्वर क्या बना देता है, सिल्वर सल्फाइड Ag2S। ऐसी कॉपर जो है उसके ऊपर एक ग्रीनिश मतलब हरी लेयर बन जाती है जो बेसिक कॉपर कार्बोनेट की होती है, CuCO3.CuOH whole twice. Tamarind में एसिड होता है जो रिएक्ट करता है, जैसे मैंने कहा कि लेमन के साथ भी ऐसे ही है, जो बेसिक कॉपर कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है और जो प्रोडक्ट है वो डिसॉल्व हो जाता है और वो कॉपर के वेसल के ऊपर जो परत चढ़ गई है वो हटा देता है टैमरिन का जो जूस है। तीसरे का जवाब दे रहे हैं, एल्यूमिनियम बनाता है ऑक्साइड लेयर उसमें सरफेस पे। अब एक बार जब उसकी लेयर बन गई तो वो एयर जो है वो दोबारा रिएक्ट नहीं कर पाती, लेकिन आयरन के साथ ऐसा नहीं है, वो रिएक्ट करता रहता है जब तक वो घिस ना जाए, खत्म ना हो जाए।
आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बताना है सोडियम, ऑक्सीजन, मैग्नीशियम का। आपको ये भी बताना है फॉर्मेशन Na2O और MgO का ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं। आपको आयन बताने हैं जो प्रेजेंट है इन कंपाउंड में, और तीन प्रॉपर्टी बतानी है आयोनिक कंपाउंड्स की। तो Na के साथ एक, एक Na का एक वैलेंस है, ऑक्सीजन के छः है, मैग्नीशियम के दो है, तो इस तरह डॉट करके दिखाइएगा। अब Na2 मतलब ये है कि Na के दो Na होंगे, क्योंकि ऑक्सीजन को दो चाहिए, तो एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो Na2 हो गया, O आपका एक हो गया। इसी तरीके से MgO करेंगे तो Mg, Mg के दो है, ऑक्सीजन के को भी दो चाहिए, तो MgO इस तरीके से बनेगा। Na2O में आपके Na प्लस होता है और ऑक्सीजन O2 माइनस आयन होता है। MgO में आपका Mg2 प्लस होता है, O2 माइनस आयन होता है। और तीन आपको प्रॉपर्टीज बतानी है आयोनिक कंपाउंड की। तो वो सॉलिड होते हैं जिनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, सॉल्यूबल होते हैं पानी में, और मॉल्टन स्टेट में मतलब लिक्विड स्टेट में ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, और एक्वा सॉल्यूशन में भी ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं क्योंकि फ्री आयंस होते हैं। एलॉयज क्या होते हैं, कैसे उनको बनाया जाता है, आपको कॉन्स्टिट्यूएंट्स बताने हैं और यूज बताने हैं ब्रास, ब्रॉन्ज और सोल्डर के। एलॉयज वो होते हैं होमोजीनियस मिक्सचर होते हैं दो या दो से अधिक मेटल के, दो या दो से अधिक मेटल के, और इसमें नॉन मेटल भी हो सकता है। अच्छा, ये मेल्टिंग करते हैं मेटल के, पहले आप एक एलिमेंट लेंगे उसको दूसरे में डालेंगे, इस तरीके से कॉम्बिनेशन होता है। ब्रास में होता है कॉपर और जिंक, और ये डेकोरेटिव आर्टिकल्स जो होते हैं यानी कि शोभा बढ़ाने के लिए घर की, उसके लिए यूज करते हैं हम। ब्रॉन्ज में कॉपर और टिन होता है, ये स्टैचू होते हैं, मेडल जो बनते हैं जब हम प्राइज वाइज जीतते हैं उसके लिए बनाए जाते हैं, उसके लिए यूज होता है इसका। सोल्डर में लेड और टिन होता है, इसको सोल्डरिंग पर्पस के लिए, यानी कि आपको दो चीज़ों को जोड़ने के लिए, दो वायर वगैरह में बड़ा काम आता है, सर्किट बनाने में, सोल्डरिंग में बड़ा काम आता है। ये एक मेटल ई है जो स्टोर है केरोसिन, केरोसिन में, यानी केरोसिन के अंदर स्टोर किया गया। एक छोटा सा इसका पीस है, उसको एयर में रख दिया गया, एकदम से वो आग पकड़ लेता है। जब जो प्रोडक्ट निकला, अगर उसको पानी में डाला जाए तो वो रेड को, रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। आपको मेटल बताना है, केमिकल इक्वेशन बताना है रिएक्शन का जब इसको एयर में एक्सपोज किया जाए और जब इस प्रोडक्ट को पानी में डाला जाए। इसके अलावा आपको एक्सप्लेन करना है प्रोसेस वो वाला जिससे मॉल्टन क्लोराइड से इस मेटल को निकाला जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ ये समझिए कि हाईएस्ट अगर आप देखा जाए तो सोडियम पोटेशियम ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, तो ई आपका सोडियम है, क्योंकि एकदम से जैसे आप बाहर रखेंगे एकदम से आग पकड़ लेता है, इसीलिए उसको हम केरोसिन में रखते हैं।
दूसरा यह है कि ई आपका जैसे सोडियम बताया वो फायर कैच कर लेता है, तो सोडियम के साथ ऑक्सीजन का Na2O बनेगा, Na2O के साथ H2O combine होगा तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। अब इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, इलेक्ट्रिक करंट को पास किया जाता है इस मॉल्टन NaCl में, सोडियम आपका कैथोड में आ जाता है, क्लोरीन गैस एनोड में लिबरेट हो जाती है। NaCl का जब इलेक्ट्रोलिसिस होता है मॉल्टन स्टेट में तो सोडियम और क्लोरीन बनता है। इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन की बात करें तो इलेक्ट्रिक करंट को पास किया जाता है जैसे मैंने बताया NaCl में, और सोडियम बनता है कैथोड में, क्लोरीन एनोड पे। आपको कैल्सिनेशन और रोस्टिंग में अंतर बताना है। तो कैल्सिनेशन में और रोस्टिंग में क्या अंतर है? पहली चीज तो ये है, कैल्सिनेशन होता है एयर के एब्सेंस में, एयर नहीं होगी तो आप जब ओर लेंगे उसको गर्म करेंगे, हीट करेंगे बगैर एयर के, इसको कैल्सिनेशन कहते हैं। और जब हम ओर को एयर के प्रेजेंस में, हवा के प्रेजेंस में जब इसको हीट करते हैं तो उसे रोस्टिंग कहते हैं। कैल्सिनेशन का जो कन्वर्जन होता है वो है कार्बोनेट ओर को ये ऑक्साइड में कन्वर्ट करता है, जबकि रोस्टिंग जो है सल्फाइड को, सल्फाइड ओर जिसमें जो भी जिसमें सल्फाइड है इसमें कार्बोनेट है, तो यहाँ सल्फाइड ओर को कन्वर्ट करता है ऑक्साइड में, ये रोस्टिंग होती है। ये वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस है 2011 के। एक नॉन मेटल एक्स एग्जिस्ट करता है दो डिफरेंट फॉर्म में, वाई और जेड। या Y hardest metal, hardest natural substance है, जबकि जेड आपका बहुत अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। आपको एक्स वाई जेड बताना है। देखिए एक्स पहली बात तो कार्बन है, उसके दो अलग अलग फॉर्म है, वाई डायमंड है जो कि सबसे ज्यादा हार्डेस्ट मेटल अभी तक नोन है, जेड आपका ग्रेफाइट है, पेंसिल वेंसिल के काम बनाने के काम में आता है, बड़ा अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। Why does calcium float in on water? Calcium float क्यों करता है? वो इसलिए करता है क्योंकि जब हाइड्रोजन गैस बनती है वो इसके सरफेस से चिपक जाती है, इस कारण से ये ऊपर फ्लोट करने लगता है। Name a non metal which is lustrous, एक ऐसा नॉन मेटल बताना है जो चमक चमकता है और एक मेटल जो चमकता नहीं है। आयोडीन नॉन मेटल है जो लस्टरस है, देखिएगा ये आंसर यहां से शुरू हो रहा है। आयोडीन आपका नॉन मेटल है जो लस्टरस है, चमकता है, और लेड आपका नॉन लस्टरस मेटल है। इसका उत्तर ये होगा, पहला ये, दूसरा ये, लेड आपका नॉन लस्टरस मेटल है। कौन सी गैस लिबरेट होती है जब मेटल रिएक्ट करता है एसिड से, और कैसे आप इसकी टेस्ट करेंगे प्रेजेंस इस गैस की? तो हाइड्रोजन गैस बनती है यहाँ पर, आप मैचस्टिक को लेके आइए हाइड्रोजन के पास, पॉप साउंड से वो एक्सप्लोसिवली बर्न हो जाएगी, जल जाएगी। आपको बता बताना है वो मेटल जो रिएक्ट करता है बहुत डाइल्यूट HNO3 से ताकि हाइड्रोजन गैस निकले। तो मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम रिएक्ट करता है HNO3 से और हाइड्रोजन लिबरेट होती है। दो मेटल आपको बताने हैं जो फ्री स्टेट में आपको मिलते हैं नेचर में, तो वो है आपके गोल्ड और सिल्वर, इसलिए गोल्ड और सिल्वर की माइनिंग होती है।
The way metal like magnesium, sodium and iron react with air, जिस तरीके से सोडियम, मैग्नीशियम और आयरन हवा के साथ रिएक्ट करते हैं, वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं, ये इसकी पोजीशन बताता है कि रिएक्टिव, रिएक्टिविटी सीरीज में ये किस पोजीशन पे है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? आपको जस्टिफाई करना है एग्जांपल देखिए। सोडियम बहुत जबरदस्त रिएक्ट करता है, यहां तक कि कोल्ड वाटर से भी रिएक्ट कर देता है, बहुत सबसे ज्यादा रिएक्टिव है। लेकिन मैग्नीशियम रिएक्ट करता है हॉट वाटर से, इसका मतलब सोडियम से थोड़ा कम है। और आयरन केवल स्टीम से रिएक्ट करता है, इसका मतलब ये इन तीनों में सबसे कम रिएक्टिव है, लीस्ट रिएक्टिव है। एक्स और वाई एस ओ फोर है, एक्स एस ओ फोर बनाना है, वाई अलग से निकल जाता है। वाई और एक्स एस ओ फोर है तो कोई रिएक्शन नहीं होता। इसका मतलब ये है कि एक्स वाई को यहाँ रिप्लेस कर रहा है, लेकिन वाई एक्स को रिप्लेस नहीं कर पा रहा है। तो दो एलिमेंट में out of this two element X और वाई कौन सा ज्यादा रिएक्टिव है, क्यों? तो एक्स ज्यादा रिएक्टिव है वाई से क्योंकि वाई रिप्लेस कर रहा है, है ना, वो मतलब यहाँ एक्स वाई को रिप्लेस कर दे रहा है तो ज्यादा ज्यादा रिएक्टिव एक्स होगा, जबकि वाई एक्स को रिप्लेस नहीं कर पा रहा है। एलॉय क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है सोल्डर के, और प्रॉपर्टी बतानी है सोल्डर की जो इसको सुटेबल बनाती है वायर बनाने के लिए, वेल्डिंग, इलेक्ट्रिक वायर को वेल्डिंग करने के लिए। तो एलॉय होमोजेनियस मिक्सचर होता है, दो या दो से अधिक मेटल, इसमें नॉन मेटल भी हो सकता है। सोल्डर में होता है लेड और टिन, और इसकी मेल्टिंग पॉइंट कम होती है, इसीलिए क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट कम है तो वो बहुत कम हीट से ये मेल्ट हो जाता है और फटाफट ये आपका मेल्ट होने के बाद जैसी हल्का सा इसको ठंडक मिलती है ये सूख भी जाता है और हार्ड हो जाता है। तो इसीलिए इसको वेल्डिंग के लिए यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिक वायर की। आपको इलेक्ट्रिक कॉन्फ़िगरेशन यूज़ करके आपको एक्सप्लेन करना है, बताना है मैग्नीशियम एटम कंबाइन होता है ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन एटम से, ताकि मैग्नीशियम ऑक्साइड बने, लेकिन ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं इसमें। तो देखिए मैग्नीशियम 12 है, 2 8 2 इस तरीके से बनता है। मैग्नीशियम 2 8 2 है तो ये दो लिबरेट कर देगा, दो छोड़ देगा, दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा। ऑक्सीजन 2 और 6 है क्योंकि 8 होता है उसका एटॉमिक नंबर, तो ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन ये इससे ले लेगा और ये 8 बन जाएगा। 6 से 6 प्लस 2 करेंगे तो आपका 8 बन जाएगा। तो एम जी टू प्लस और ओ टू माइनस ऐसे बनता है। जब एक मेटल एक्स ट्रीट किया जाएगा कोल्ड वाटर से तो वो बेस देता है वाई, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है एक्स ओ एच, मॉलिक्यूलर मास है इसका 40। ये लिबरेट करता है गैस को, गैस को गैस निकलती है जो बहुत आसानी से आग पकड़ लेती है। आपको एक्स वाई जेड आइडेंटिफाई करने हैं। देखिए सोडियम है, इसके साथ कोल्ड वाटर लगाया गया तो एन ए ओ एच बना, के ओ एच यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, और हाइड्रोजन लिबरेट, लिबरेट हो गई। एक्स इसमें सोडियम है, वाई आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड है, जेड एस में आपका हाइड्रोजन है। आपको केमिकल इक्वेशन लिखना है, वो जो बताए कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड रिएक्ट करता है एसिड के साथ, साथ में रिएक्ट करता है बेस के भी साथ। देखिएगा एल टू ओ थ्री है, एच सी एल के साथ रिएक्ट कर रहा है, एल टू सी एल थ्री बना रहा है। एल टू ओ थ्री वही L two O three N A O H के साथ रिएक्ट कर रहा है और क्या बना रहा है, N A A L O two, यानी कि एसिड के साथ भी रिएक्ट कर रहा है, बेस के साथ भी रिएक्ट कर रहा है। ये एसिड है, ये बेस है।
2011 के लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस देख रहे हैं। आपको मेन ओर बताना है मर्क्यूरी का, कहाँ से मर्क्यूरी हम निकालते हैं, कैसे इसको ऑब्टेन किया जाता है इस ओर से, बैलेंस केमिकल इक्वेशन भी बताने हैं। थर्माइट रिएक्शन क्या होते हैं, कैसे हम इसको यूज़ करते हैं ताकि कोई अगर क्रैक जगह है जैसे रेलवे ट्रैक रेलवे ट्रैक में होती है या मशीन पार्ट कोई क्रैक है तो वहाँ लगाया जा सकता है। इसके अलावा आपको मेथड भी बताने हैं जो हाई रिएक्टिविटी वाले मेटल हैं उनको हम एक्सट्रैक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि सिनेबार से मर्क्यूरी निकलता है। मर्क्यूरी हम निकालते हैं इस सिनेबार से, इस ओर से रोस्टिंग करके। एच जी एस है सिनेबार, ऑक्सीजन से इसको की रोस्टिंग होती है तो एच जी अलग से निकल जाता है, एच जी आपका मर्क्यूरी है, एस ओ टू लिबरेट हो जाती है। दूसरे का उत्तर यह है कि जब एल्यूमिनियम को हीट किया जाएगा F E two O three के साथ, ये एल्यूमिनियम है, इसको F E two O three के साथ रिएक्ट किया जाएगा, इसमें मॉल्टन आयरन मिलता है आपको, ये आपको मिल रहा है, इसी को हम थर्माइट रिएक्शन कहते हैं। मॉल्टन आयरन ये हम यूज़ करते हैं ताकि रेलवे ट्रैक के कोई ब्रोकन पार्ट है उसको वेल्ड कर सके। और जो तरीका है, मेथड जिससे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं हाई रिएक्टिविटी मेटल्स को, वो हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन कह, कहते हैं। इसको हम और केमिकल रिएक्शन से नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये बहुत हाई रिएक्टिविटी होते हैं। How can the metals at the top of reactivity series can be extracted from the ores? कैसे हम जो टॉप रिएक्टिविटी वाले हैं उसको ओर से निकालेंगे, वो सारे मेटल बताने हैं, मतलब तरीका बताना है आपको, एग्जाम्पल के साथ बताना है। कोई एलॉय जो बनाया गया मेटल और Non Metals से और दो मेटल के साथ। इसका उत्तर इस तरीके से है कि हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से निकालते हैं। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि केमिकल नहीं चल पाएगा, इसमें केमिकल रिडक्शन नहीं हो पाएगा, केमिकल रिएक्शन से नहीं हो पाएगा क्योंकि बहुत हाईली रिएक्टिव है। एल्यूमिनियम को निकाला जाता है बॉक्साइट से, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करते हैं इसका। अब इसका उत्तर देते हैं दूसरे का, स्टील आयरन और कार्बन से मिलकर बनता है, ब्रास कॉपर और जिंक से मिलकर बनता है। दो मेथड बताने हैं आपको ताकि रस्टिंग से बचा जा सके आयरन की, रस्टिंग से आयरन को बचाना है। फिर ओर्स बताने हैं इन मेटल्स के, मर्क्यूरी और जिंक के, और एक्सप्लेन करना है डायग्राम के साथ कि किस तरीके से कॉपर मेटल को आप रिफाइन करेंगे। आपको लेबल भी करना है जो अरेंजमेंट होगा इस एक्सपेरिमेंटल सेटअप में। तो एक एक करके इसका आंसर देते हैं। पहला है दो मेथड जिससे हम प्रिवेंट कर सके रस्टिंग आयरन की। आप पेंट कर सकते हैं आयरन को, आप गैल्वनाइज कर सकते हैं, यानी जिंक की कोटिंग उस पर लगा सकते हैं। मर्क्यूरी का जो ओर है वो है सिनेबार और जिंक का है जिंक ब्लेंड। अब आते हैं इस डायग्राम वाले चीज पे। इसमें ऐसा है कि जो इम्प्योर कॉपर है इसको हम लेंगे एज एनोड, जबकि प्योर कॉपर को हम लेंगे as cathode. Copper sulphate solution जो है सी यू एस ओ फोर, उसको हम इलेक्ट्रोलाइट की तरह लेंगे और जब इलेक्ट्रिक करंट इसमें पास करेंगे तो इम्प्योर कॉपर जो है वो आयन में चेंज होगा, जो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा कैथोड पे और चेंज हो जाएगा प्योर कॉपर पे। जो इम्प्योरिटीज है वो कहाँ आ जाएगी, एनोड पर मड की तरह। तो हो क्या रहा है इसमें, कॉपर जो है वो इम्प्योर कॉपर टू प्लस यानी कि दो इलेक्ट्रॉन इसने दे दिए। अब कॉपर टू प्लस इलेक्ट्रॉन ले लेगा और प्योर कॉपर बनाएगा।
यहां पर इसका आपको फॉर्मेशन दिख रहा है, ये आपका कैथोड है जो कि प्योर मेटल है, ये आपका इम्प्योर है, ये आपका एसिडिफाइड सॉल्यूशन है यानी कि C U S O four electrolyte है, ये इलेक्ट्रोलाइटिक डिफाइनिंग है, ये आपका मड है। सुटेबल एग्जाम्पल से आपको बताना है किस तरीके से आयोनिक कंपाउंड्स बनते हैं। आपको तीन जनरल प्रॉपर्टीज भी बतानी है इन जनरल इन आयोनिक कंपाउंड्स की। तो अब देखिए आयोनिक कंपाउंड्स यहां पर ट्रांसफर होता है इलेक्ट्रॉन का मेटल से नॉन मेटल में। अब आप देखिए कि जो कोवेलेंट कंपाउंड्स बनते हैं, अगर कोवेलेंट बॉन्ड कहें तो उसमें शेयरिंग होती है, यहाँ पर आपके इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर हो रहा है। तो Na एक इलेक्ट्रॉन देगा और यही इलेक्ट्रॉन जो मिला है वो क्लोरीन ले लेगा और Cl माइनस बना लेगा। इस तरीके से यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इसके पास जाएगा और NaCl इस तरीके से बनेगा। जनरल प्रॉपर्टीज ये है कि जो बनते हैं सॉलिड्स है, हाई मेल्टिंग पॉइंट है, सॉल्युबल है पानी में, कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी मॉल्टन स्टेट में, इसके अलावा एक्वा स्टेट में भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। अगला है एक्सप्लेन द एग्जाम्पल हाउ. आपको एग्जाम्पल बताना है किस तरीके से X जिसकी लो रिएक्टिविटी है, जो लो है रिएक्टिविटी सीरीज में, और जो मेटल Y है जो हाई है रिएक्टिविटी सीरीज में, इसको अब निकालेंगे उनके कंपाउंड से रिडक्शन प्रोसेस से। तो पहली चीज ये है कि X को आप केमिकल रिडक्शन से निकालेंगे, Y को आपको इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से निकालना पड़ेगा, क्योंकि Y इसमें मेन चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि वो मेटल जो हाई रिएक्टिविटी सीरीज में है वो आप केमिकल रिडक्शन से नहीं निकाल पाएंगे, उनको इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से ही निकालना पड़ेगा। दूसरा है write the electronic configuration of sodium and chlorine. तो सोडियम है दो एट दो आठ आठ, दो आठ एक यानी कि ग्यारह, क्लोरीन है दो आठ सात यानी कि सत्रह। तो आपको फॉर्मेशन भी बताना है सोडियम क्लोराइड का, NaCl का, सोडियम और क्लोरीन से ट्रांसफर जो इलेक्ट्रॉन होता है। तो सोडियम के पास एक एक्स्ट्रा है, ये एक एक्स्ट्रा छोड़ देगा, क्लोरीन को एक चाहिए अपना ऑक्टेट बनाने के लिए, ये इलेक्ट्रॉन एक ले लेगा तो Cl माइनस बनेगा, यानी Na अपना इस तरीके से एक इलेक्ट्रॉन देगा, Cl माइनस लेगा, NaCl इस तरीके से बनेगा। List any two observation when a highly reactive metal is dropped in water. आपको दो ऑब्जर्वेशन बताने हैं जब बहुत रिएक्टिव मेटल को पानी में डालेंगे आप। पहली चीज तो यह है कि मेटल आग पकड़ लेगा और एल्कली सॉल्यूशन बनेगा जो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। एक रिएक्शन है मेटल का उस फेरिक ऑक्साइड के साथ, वो बहुत जबरदस्त हीट निकालता है, यानी कि हाईली एक्सोथर्मिक है। ये जो मेटल एक्स है इसको निकाला जाता है इनके ऑक्साइड से इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन द्वारा। आपको आइडेंटिफाई करना है एक्स को और रिएक्शन भी लिखना है इसका फेरिक ऑक्साइड के साथ। इसके बाद आपको रीजन देना है ताकि जस्टिफाई कर सके एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड है। एक और एग्जांपल देना है एम्फोटेरिक ऑक्साइड का। आपको कॉन्स्टिट्यूएंट भी बताने हैं जो मेटल के ब्रॉन्ज में है।
तो X आपका एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम जब Fe2O3 के साथ रिएक्ट करता है तो Al2O3 बनता है और Fe साथ में आपको मिल जाता है। Al2O3 react करता है आपके एसिड से, साथ में आपके बेस के साथ, इसीलिए एसिड और बेस के साथ दोनों का दोनों से रिएक्ट करता है ये, इसीलिए इसको एम्फोटेरिक एसिड कहते हैं। इसका एग्जांपल और अगर हम लें, जैसे Al2O3 आपका एम्फोटेरिक है, ऐसे जिंक ऑक्साइड भी है, ये भी एम्फोटेरिक है। जो ब्रॉन्ज में प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूएंट मेटल है वो है कॉपर और टिन। 2010 के सवाल है, आपको वैलेंसी बतानी है सिलिकॉन की, जिसका एटॉमिक नंबर है 14। तो वैलेंसी आपकी देखिए 14 है तो आप इसको बनाएंगे 2, 8 और 4, तो वैलेंसी कितनी होगी इसकी 4। वैलेंसी हमेशा 8 से माइनस करके लेते हैं, ध्यान रखिएगा। What is the valency of phosphorus with atomic number 15? Valency क्या हुई इसकी, जैसे हमने कहा 2, 8 और 5, तो इसकी वैलेंसी वैसे यहां से अगर नॉर्मली देखा जाए तो 5 दिख रही है, लेकिन मैंने आपको जैसे बताया आखिरी वाला जो है 8 से सब्ट्रैक्ट करके आता है, तो 8 माइनस 5 3 होगा। What is the valency of electron with atomic number 35? तो इसी तरीके से हम आगे बढ़ाएंगे। वैलेंसी इसकी 1 है, आपको 2, 8, 8 इस तरीके से आगे बढ़ाने हैं और आखिर में आपको जो लास्ट में आएगा उसको 8 से माइनस करना है, तो आपकी वैलेंसी 1 आएगी इसकी। एलिमेंट्स मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ये बिलोंग करते हैं ग्रुप 2 और ग्रुप 16 मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के। अब जो एटॉमिक नंबर है मैग्नीशियम ऑक्सीजन का 12 और 8 है। आपको उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाना है और ये भी बताना है जो प्रोसेस है कि किस तरीके से फॉर्मेशन होता है उनके कंपाउंड का इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होके। तो इस तरीके से बनाएंगे। शुरुआत में जो पहला आपका ऑर्बिट बनता है वो के कहलाता है, फिर एल है, फिर एम है। क्योंकि 2 8 2 है, है इसका नंबर ही आपका 12 है, तो 12 कैसे बनेगा, 2 फिर 8 फिर 2, इस तरीके से। तो 2 8 2 बनाएंगे आप, तो 2 8 और 2, यानी यहाँ पर 2 गोले लगाएंगे, एल में आप 8 गोले लगाएंगे और जो आखिरी का गोला है, मतलब आखिरी का जो सर्कल है उसमें 2 इस तरीके से गोले लगाएंगे। ऑक्सीजन की बात करें 2 6, तो के में आपके 2 आएंगे, आखिर जो लास्ट वाला गोला है उसमें ये छोटे छोटे आप जो बना रहे हैं सर्कल्स वो आपके 6 बनेंगे। के शेल में 2, एल शेल में 6। अब बनता कैसे है, जैसे Mg है, इसके पास 2 है, ऑक्सीजन को 2 चाहिए, तो इसमें Mg two plus 2 electron ये दे देगा, ऑक्सीजन 2 इलेक्ट्रॉन ले लेगा। नो रिएक्शन टेक प्लेस, कोई रिएक्शन नहीं होता है जब ग्रेन्यूल सॉलिड ए का मिक्स किया जाए पाउडर सॉलिड बी के, लेकिन जब मिक्सचर को हीट किया जाएगा तो रिएक्शन स्टार्ट होता है और साथ में हीट भी निकलती है। प्रोडक्ट सी इस जो बनता है इस रिएक्शन का वो सेटल डाउन हो जाता है लिक्विड मेटल की तरह, और सॉलिड प्रोडक्ट डी ये फ्लोट करता रहता है इस लिक्विड सी में। ये रिएक्शन जो है ये यूज होता है कभी समटाइम्स मेटल जो रेडी टू यूज है, किसी और प्लेसेस में इसको यूज किया यूज किया जा सकता है। अब जो इन्फॉर्मेशन आपको मिली है, आपको एजम्पशंस लेना है ए और बी के बारे में, और जो करस्पॉन्डिंग डिडक्शंस जो आपके ऑब्जर्वेशन निकलेंगे उससे जो कंक्लूजन निकलेगा सी और डी के लिए निकालना है। आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन भी लिखने हैं इस रिएक्शन के, आपको इंक्लूड करना है केमिकल इक्वेशन, इन, इनके फिजिकल स्टेट भी बताने हैं रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट के, और हीटिंग की नीड है रिएक्शन स्टार्ट करने के लिए, और रिएक्शन आपका एक्सोथर्मिक है। दो टाइप के केमिकल रिएक्शन बताने हैं जिससे टू विच जो ये जो रिएक्शन है जिसको बिलोंग करता है। पहली चीज तो ये है ए एल्यूमिनियम है, बी आपका फेरिक ऑक्साइड है Fe2O3। Aluminium A है, Fe2O3 ferric oxide है। हीट किया जाएगा तो Al2O3 बनेगा, साथ में Fe अलग से निकल जाएगा और साथ में हीट निकलेगी। ये आपका रिएक्शन है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्यों? क्योंकि इसमें एल्यूमिनियम जो है वो Fe यानी आयरन को रिप्लेस कर रहा है। ये रेडॉक्स रिएक्शन भी है, यानी कि रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी है, क्योंकि जो इसमें एल्यूमिनियम है ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट है और जो आपका Fe2O3 है ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अरेंज करना है इन मेटल को डिक्रीजिंग ऑर्डर, रिएक्टिविटी के डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो ये इस तरीके से बनेगा। आप जानते हैं कि हाईएस्ट सबसे ऊपर आता है पोटेशियम, फिर ये पोटेशियम, फिर उसके बाद सोडियम, फिर कॉपर, फिर आपका Ag। एक और है, जब उसको हीट किया गया एयर में, वो सल्फर डाइऑक्साइड बनाता है। आप कौन सा प्रोसेस सजेस्ट करेंगे इस कॉन्सेंट्रेशन के लिए? आपको ब्रिस्क थोड़ा सा शॉर्ट में ब्रीफली ये भी बताने हैं, कोई दो स्टेप जो इन्वॉल्व होंगे कन्वर्जन में। ये जो कॉन्सेंट्रेटेड ओर है रिलेटेड मेटल में आप मिडल मेटल मिल जाए इसमें, तो इसके लिए क्या करेंगे, ये जो आ, पूछा गया है इसमें, इसका उत्तर ये रहेगा, इसको कॉन्सेंट्रेट करेंगे फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस से। अब देखिए इसमें रोस्टिंग और रिडक्शन। रोस्टिंग का मतलब ये होता है जो कॉन्सेंट्रेटेड सल्फाइड ओर है इसको हीट किया जाएगा, यानी कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट किया जाएगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा इसके ऑक्साइड में, जिंक ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया ना, सल्फर डाइऑक्साइड लिबरेट हो गई। रिडक्शन का मतलब ये है कि जो ऑक्साइड है आपका मेटल का, इसको रिड्यूस किया जाएगा आपके रिड्यूसिंग एजेंट से जो आपका यहाँ पर कार्बन है, ताकि आपका फ्री मेटल निकल जाए, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ, कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ लिबरेट हो जाएगी। आपको रीजन बताने हैं इन ऑब्जर्वेशन के। आयोनिक कंपाउंड इन जनरल, मतलब जनरली हाई मेल्टिंग पॉइंट के होते हैं और बॉइलिंग पॉइंट होते हैं, और जो हाईली रिएक्टिव मेटल होते हैं उसको हम ऑब्टेन नहीं कर सकते उनके ऑक्साइड से अगर हम उनको हीट करें कार्बन के साथ। और कॉपर वेसल्स के ऊपर एक ग्रीन परत चढ़ जाती है जब इसको आप एयर में एक्सपोज कर देते हैं। इसका उत्तर इस तरीके से है, जो आयनिक कंपाउंड्स हैं इनके हाई मेल्टिंग और हाई बॉइलिंग पॉइंट होते हैं, क्योंकि इनके बीच में जो अट्रैक्शन होता है बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, क्योंकि अपोजिटली चार्ज आयन इसमें मिलते हैं तो स्ट्रॉन्ग फोर्स से वो आपस में अट्रैक्टेड रहते हैं। दूसरे का उत्तर ये है, कि जो मेटल है अपने आप में वो बहुत स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। इसका मतलब ये है कि इसको आप कोई भी, जैसे कार्बन है एक रिड्यूसिंग एजेंट है, उसका उपयोग करके नहीं रिड्यूस कर पाएंगे। कॉपर वेसल के ऊपर, क्योंकि कॉपर रिएक्ट करता है कार्बन डाइऑक्साइड से, ऑक्सीजन से, मॉइस्चर से, तो इसके ऊपर एक हरी परत बन जाती है जो है बेसिक कॉपर कार्बोनेट की, जो आपका है सी यू सी ओ थ्री इस तरीके से, और साथ में आपका C U O H whole twice. आपको रीजन बताने हैं इन ऑब्जर्वेशन के। जो शाइनिंग सरफेस है कुछ मेटल के, वो डल हो जाते हैं जब उनको एक्स, आप एयर पे रख देते हैं कुछ समय के लिए। जिंक फेल, पहले एक पहला देख लेते हैं। ये इसलिए होता है क्योंकि जो आप ये रिएक्टिव मेटल्स हैं, और जैसे आप एटमॉस्फेयर पे जाएंगे उसमें एटमॉस्फेयर में बहुत सारी चीज़ें हैं, आपका ऑक्सीजन भी है, आपके डिफरेंट डिफरेंट ऑक्सीजन मतलब एयर के कंटेंट है, अब उस वाटर वेपर भी है, तो एटमॉस्फेयर के संबंध में आते ही, संपर्क में आते ही ये इसका जो सरफेस है वो ये कंपाउंड बनाने लगेगा और इसके साथ रिएक्शन करने लगेगा, इसलिए इसका जो सरफेस है वो डल हो जाता है। तो उसके लिए फिर आपको टैमरिंड यानी कि इमली का या फिर लेमन जूस यूज करना पड़ेगा साफ करने के लिए। अगला है zinc fail to evolve hydrogen gas. Zinc fail हो जाता है हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करने में जब ये रिएक्ट करता है डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड से। ऐसा क्यों? ये इसलिए क्योंकि जो डाइल्यूट एच एन ओ थ्री है, जो आपका नाइट्रिक एसिड है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसीलिए जिंक आपका एनओ देता है, हाइड्रो एच टू नहीं देगा। किसके साथ? डाइल्यूट एच एन ओ थ्री के साथ। मेटल सल्फाइड ये मेनली रॉक्स में, मतलब पत्थरों में, लेकिन जो मेटल हैलाइड्स है वो आपको आपको सी में यानी कि पानी में, नमकीन पानी में, समुद्र में या फिर लेक, लेक में, तालाबों में मिलेंगे। ये इसलिए है क्योंकि जो सी वाटर है उसमें नमक भरा हुआ है। आप अगर सी, सी वाटर को चखेंगे तो एकदम नमकीन लगेगा, बहुत ज़्यादा नमकीन लगता है। तो जो समुद्र का पानी है उसमें एन ए सी एल होता है, इसके कारण जो मेटल हैलाइड्स बन जाते हैं और सल्फर आपके रॉक के नीचे, पत्थरों के नीचे मिलता है, इसलिए जो मेटल सल्फाइड है वो रॉक पे मिलते हैं, आपको पत्थरों में मिलेंगे। आपको रीजन बताना है, इलेक्ट्रिक वायर इसको कवर किया जाता है रबर लाइक मटेरियल से, क्यों? उसका कारण ये है कि रबर आपका इंसुलेटर है। अगर आप नंगी तार को जिसके ऊपर कोई इंसुलेशन नहीं है छुएंगे तो आपको करंट लगेगा। अगला है for dilute hydrochloric acid zinc can liberate hydrogen but, but copper can not. अगर डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन हो तो जिंक हाइड्रोजन गैस लिबरेट कर देगा, लेकिन कॉपर नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि जिंक ज्यादा रिएक्टिव है, राइट? जिंक ज्यादा रिएक्टिव है और वो डिस्प्लेस कर देता है हाइड्रोजन को, क्योंकि ज्यादा रिएक्टिव है हाइड्रोजन से, तो वो डिस्प्लेस करता है हाइड्रोजन को डाइल्यूट एच सी एल से, लेकिन कॉपर नहीं कर पाता क्योंकि ये कम रिएक्टिव है हाइड्रोजन से, बस इतना सा रीजन है।
सल्फर, सल्फाइड ओर जो है मेटल के, वो पहले कन्वर्ट होते हैं उनके ऑक्साइड में, ताकि ये कन्वर्ट किए जाते हैं ताकि आप मेटल को निकाल सकें। उसका कारण ये है कि ये ज़्यादा आसान है रिड्यूस, रिड्यूस करना ऑक्साइड को एज कंपेयर टू अगर कंपेयर करें सल्फाइड ओर को, तो ज़्यादा बेहतर ये है, इसीलिए उसको पहले कन्वर्ट किया जाता है ऑक्साइड में, फिर आराम से उसको एक्सट्रैक्ट कर लिया जाता है मेटल को। कोरोजन का मतलब क्या होता है, दो तरीके बताइए जिससे हम कोरोजन को रोक सकते हैं। कोरोजन एक ऐसा तरीका है या ऐसा प्रोसेस है जिसमें मेटल जो होते हैं वो रिएक्ट करते हैं एनवायरनमेंट के अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंट से, और उसके बाद वो एक कंपाउंड बनाने लगते हैं, तो आपका जो ऊपर का पोर्शन है वो अपना वो आपका निकलने लगता है, कोरोजन होने लगता है, वो चीज़ें कुछ और बन जाती हैं, तो उसका लॉस होता है मेटल का। अब आपको इसके तरीके भी बताने हैं। एक और इसमें सवाल ये है कि मान लीजिए आपको एक्सट्रैक्ट करना है एक मेटल एम उसके सल्फाइड ओर से, एनरिच सल्फाइड ओर से। यदि एम ये मिडिल, मिडिल में है रिएक्टिविटी सीरीज के, तो आप स्टेप्स बताइए कैसे हम एक्सट्रैक्ट करेंगे इस मेटल को। पहले तो हम प्रिवेंशन देख लेते हैं, फिर इसके बाद जाएंगे। पहले इसका मैं प्रिवेंशन बता दूं। ये वाला प्रिवेंशन ये है कि आप जिंक का कोटिंग कर सकते हैं आयरन के ऊपर, इसको गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, इससे आयरन की रस्टिंग नहीं होगी, कोरोजन नहीं होगा। इलेक्ट्रोप्लेटिंग और अच्छा तरीका है जिससे कोरोजन को हटाया जा सकता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी का यूज करके आप मेटल के ऊपर कोटिंग कर दें। अब दूसरे पार्ट के लिए जो कॉन्सेंट्रेशन कैसे करेंगे ओर का, पहले सल्फाइड ओर को हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस से। जो सल्फाइड ओर है उसको हम कलेक्ट करेंगे एज फ्रोथ, और जो गैंगी है वो आप पीछे छोड़ दीजिए, वो लेफ्ट बिहाइंड हो जाएगा। फिर आप क्या करेंगे, सल्फाइड ओर को हम हीट करेंगे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, और बहुत स्ट्रांगली हीट करेंगे ताकि मेटल ऑक्साइड बने और सल्फर डाइऑक्साइड बने। जैसे ये जो आपका सल्फाइड ओर है, इसको हम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब इसको हीट करेंगे तो आपका मेटल ऑक्साइड बन गया और सल्फर डाइऑक्साइड बन गया। ठीक, अब हम इसका ये रोस्टिंग है, दिस इज रोस्टिंग, इसको रोस्टिंग करेंगे, कहेंगे R O A S T I N G A. इसके बाद हम रिडक्शन करेंगे, जो मेटल ऑक्साइड है इसको रिएक्ट करवाएंगे कार्बन के साथ, जो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, ताकि आपको मेटल और कार्बन मोनोऑक्साइड मिले। तो मेटल का हमारा मेन कंसर्न है। फिर इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग, जो इम्प्योर मेटल है एम, ये प्यूरिफाई कैसे करेंगे, इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग से। इम्प्योर मेटल को हम एनोड की तरह, तरह लेंगे और जो प्योर मेटल को हम एज अ कैथोड लेंगे। जो सॉल्युबल सॉल्ट है उस मेटल का, उसको हम इलेक्ट्रोलाइट की तरह लेंगे। जो इम्प्योर मेटल है वो मेटल आयन बनाएगा जो गेन करेगा इलेक्ट्रॉन, और आपका प्योर मेटल आपके पास मिल जाएगा कैथोड में।
Distinguish between ionic and covalent compounds under the following properties. देखिए करके देखते हैं आयोनिक कंपाउंड्स और कोवेलेंट कंपाउंड। पहले स्ट्रेंथ की बात करेंगे, सॉल्युबिलिटी की बात करेंगे, फिर इलेक्ट्रिक कंडक्शन की बात करेंगे। तो आयोनिक कंपाउंड में जो स्ट्रेंथ है इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्सेस होते हैं अट्रैक्शन की, जबकि कोवेलेंट बॉन्ड में वीक फोर्स होता है अट्रैक्शन का। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो ये सॉल्युबल है वाटर में आयोनिक कंपाउंड, जबकि कोवेलेंट बॉन्ड, कोवेलेंट कंपाउंड्स जो कोवेलेंट बॉन्ड रखते हैं ऐसे कंपाउंड, ये इनसॉल्युबल है वाटर में। आयनिक कंपाउंड कंडक्शन की बात करें तो ये एक्वस सॉल्यूशन में कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, और अगर कोवेलेंट की बात करें तो ये एक्वस सॉल्यूशन में कंडक्ट नहीं कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी। अगला है explain how the following metals are obtained from their compounds by the reduction process. एक मेटल एम है जो मिडिल में है रिएक्टिविटी सीरीज के, तो मेटल एम अगर मिडिल में है रिएक्टिविटी सीरीज के तो उसको हम एल्यूमिनियम से रिड्यूस कर सकते हैं। जैसे आपका कोई मेटल है, एल्यूमिनियम लीजिए, ये आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनाएगा, साथ में आपको मेटल मिल जाएगा। एक मेटल एन है जो बहुत ऊपर है रिएक्टिविटी सीरीज के, तो इसके लिए हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करेंगे। यह आपका जो भी मेटल है वो आपका इससे इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से आपका आ जाएगा। अब मेन चीज ये है कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन इसलिए यूज करते हैं क्योंकि ये हाई रिएक्टिविटी सीरीज पे है, और एल्यूमिनियम की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, एग्जाम्पल भी देने को कहा गया ना, या एल्यूमिनियम हो गया, पहले वाले के लिए आपका आप मैग्नीशियम ले सकते हैं। आ, क्योंकि ऊपर रिएक्टिविटी सीरीज में है तो बड़े इसको हम केमिकल रिडक्शन से नहीं कर पाएंगे, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन ही लगाना पड़ेगा। तो ये सवाल जवाब हुए मेटल्स और Non Metals के। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।